हाथ आपकी चेप्टिल 15 का टेस था बहुत इंपोर्टेंट क्योशन है ठीक है बढ़िया तरीकी सापको देना है पहला क्योशन उस वृत का शेत्रफल गयात कीजिए जिसकी 37 cm है इसकी परीदी गयात करो अच्छे से पढ़िये करना यानि कि दोनों दो-दो मार्च के आपके तीसरा एक साइकिल का पाईया 11 किलोमेटर चलने में पांच चार चक्कर लगाता है तो पाईये का व्यास गात करो वील ऑफ बाइसिकल मैक्स 5000 रोटेक्शन तू कंप्लिट दिस्टेंस ऑपन किलोमेटर फाइंड डायमेटर वील टू माक्स का यह ठीक है फॉर्ट एक वरतागार घास के मेदान की तरिजा 35 मेंटर इसके चारों और साथ मेंटर चोड़ा मार्क बनावा है मारक का शेतरफल दा रेडियस ओफ सर्कुलर ग्रास लेंड इस 35 मेंटर देर इस फूट पाथ बनाना चारों वह उसको वह वाइड विड्थ डवलो एडिट एच सेन मेंटर आउन इनट तो फाइंड डा एरिया ओफ फूट पाथ तो आपको एरिया निकालना है यह आपकी थ्री मार्क्स का ठीक है अब देखो क्यों नमर फिप्थ चाइंगित बाग का शेतरफल ग्यात करें आपको डियागराम दिख रहा है आपको इसी दाइगराम देखके आंसर निकाल सकते है इसका तो बस रेडिस देख लेना इसकी आपको शेतरफल ग्यातरों जो त्रिजयों आट सेंटीमेटर वाले दो वरत्तों के चतुरतानशों के बीच में उबेनिष्ट है उबेनिष्ट का मतलब दोनु तरफ कॉमन है फाइंड एडिया ऑफ शेड़ेट फॉर्शन फॉलाइंग फिगर विद्ध विच रिजन आपको वियास मानकर एक अर्दवर्त खिंचा गया है थिंचा गया है चाहिंगित बाग करो यह डियाग्रामा को दिख रहा है बहुत अच्छे से करना मैंने बहुत डीप्लीज को समझाए था आपको इन फिगर देरीज़ेंट एवी एमसी ओफ ए सर्कॉल विध रेडियस है चाहिंगित बाग का शयत्रफल गयात कीजिए जहां ABCD भुजा 10 cm का एक वर्ग है तदा इस वर्ग ABCD की परतिक भुजा को व्यास मानकर दवर्त बने हैं इस तरीके से बहुत ही प्यारा साइट था आपको क्योंकि अगर आपने प्रैक्टिस करी तो बढ़ना थे मुश्किल भी है ठीक है बहुत अच्छे से करना ओके बैस्टोप लाग